हेलो स्टुडेंट्स स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर आज इस लेक्चर से हम विकॉम के स्टुडेंट्स हैं उनके लिए मैथेमेटिक्स के लेक्चर शुरू करने जा रहे हैं विकॉम में कुछ स्टुडेंट ऐसे भी होते हैं जिनों ने 11 और 12 में मैथेमेटिक्स नहीं पढ़ा होता है तो वो स्टुडेंट्स जब मैथेमेटिक्स बढ़ते हैं ग्रेजुशन लेवल पर दन दे फिल अनकमफर्टेबल बट हम इस चैनल से आपके लिए जो लेक्चर से लेकर आएंगे हमारा ये वादा है आपसे कि आप लोग अनकमफर्टेबल फिल नहीं करेंगे हमारी कोशिश यही रहेगी कि हम आपको अच्छे से सभी लेक्चर समझा पाएं और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तो आपको business mathematics से related जो भी topic हैं वो मिलते रहेंगे आपको time to time आज हम जिस lecture को discuss करेंगे that is logarithm of a number चलिए students सुरू करते हैं सभी students जानते हैं 10 square is equal to 100 तो logarithm की form में कैसे लिखेंगे जिस number का आपने power किया है वो यहाँ लिखना है base हो जाएगा वो कितना power किया है वो यहाँ लिखना है और power करने से जो आया है वो यहाँ लिखना है आपने तो यानि 10 का power आपने 2 किया और 100 आ गया तो this is the logarithm notation similarly अगर आप यह देखे 3 square is equal to 9 तो किसका power किया है आपने 3 का तो वो base होगा कितना power किया है 2 और करने से ऐसा करने से क्या आया है 9 तो यह जो notation है that is called logarithm notation ठीक है तो इसको अगर हम समझने के question करें तो क्या होगा base की कितनी power करें कि number आ जाए suppose मेरे पास कोई number है n और base है b तो मैं यह कहूंगा कि logarithm of n in base b is x if b raised to power x is equal to n कि base का x power करने से n आ गया तब हम कहेंगे logarithm of b, base b n is equal to x so this is called exponential notation and this is called logarithmic notation तो students difference समझ में आया आपको exponential notation और logarithm एक बार और revise करते हैं आपने base लिया b आपने n का log calculate करना है हम कहेंगे n का log x है base b में अगर b की x power करने से n आ जाए then we say that logarithm of n with respect to base b is x example आपकी सामने है तो चलिए students कुछ और example देखते हैं 10 raised to power minus 3 आप सभी जानते हैं it is equal to 0.001 तो base का कितना power किया minus 3 और ये number आ गया तो इसका मतलब क्या हुआ हम इसको लिख सकते हैं logarithm base आपका 10 है किस number का calculate किया आपने 0.001 का और कितना आया minus 3 base का minus 3 power करने से ये number आया तो this is the logarithm ओके students तो students next देखिए let a be any positive number ये आपने कोई भी positive number लिया आप सभी जानते हैं किसी भी number का 0 power करने से क्या आता है और आपने किसी भी number का 1 power किया तो वही number वापिस आएगा तो देखिए इसको logarithm की form में कैसे लिखेंगे किसका power किया आपने a का तो base क्या हो गया a कितनी power किया 0 वो यहाँ लिखेंगे और जो number आया है वो यहाँ पर तो देखिए क्या बन गया आपके पास कि logarithm of 1 in any base is 0 और आप इस result को use गरते आये हैं कि 1 का जो logarithm है that is always 0 in any base e अब इसको देखिए notation को कैसे लिखेंगे logarithm form में किसका power किया आपने a का कितना power किया 1 और ऐसा करने से क्या आया a तो इसका मतलब क्या हुआ कि किसी भी number को अगर उसी base में logarithm calculate करेंगे तो हमेशा क्या आएगा 1 आएगा ओके तो इसी वज़़े से आप ये कहते हो कि अगर base 10 है और 10 का logarithm calculate कर रहे है तो हमारे पास क्या आता है 1 तो जो base है वही number है तो हमेशा क्या आएगा 1 आएगा तो next result देखिए अगर a कोई भी 1 से बड़ा number है तो 1 by a raised to power infinity ये जो number है 1 से बड़ा है तो 1 से बड़े की आप power बढ़ाते जाएंगे तो number बढ़ा होता जाएगा यानि ये जो number है a raised to power infinity ये आपका infinite हो जाएगे and 1 by infinite number is 0 this implies अगर इसको आप देखें तो कैसे लिखेंगे a raised to power minus infinity is 0 आप देखिए इसको logarithm की form में कैसे लिखेंगे किसका power किया आपने a का logarithm of base a कितना power किया minus infinity और क्या result आया 0 और इसलिए हम ये कहते हैं कि 0 का जो logarithm है किसी भी base में लें that is minus infinity अब एक और सेट देखते हैं a greater than 1 है 1 से बड़ा number है उसकी power बढ़ाते जाएंगे infinity करेंगे तो क्या आएगा infinity तो देखिए logarithm की form में कैसे लिखेंगे logarithm of a a का power किया कितना power किया infinity और क्या आया infinity तो हम ये कहेंगे ये हम result use भी करते आये हैं कि infinity का जो logarithm है किसी भी base में infinity ही रहेगा तो ये कुछ standard results हैं इनको आपने definition की help से सीखा और इसको कोशिश करें याद रखने की तो students कुछ question ट्राई करते हैं first question आपके सामने है देखिए क्या given है आपको m का जो logarithm है base a में n है आपने क्या prove करना है कि अगर हम base को 1 by a reverse कर दें तो logarithm negative हो जाएगा तो देखिए prove कैसे करेंगे इसको आपको क्या चीज गिवन है पहले बो लिखिए ये आपको given है definition क्या कहती है कि आपने m का logarithm calculate किया और क्या आगया n यानि आपने a की n पावर की तभी आपके पास m आएगा ये आपका logarithm का definition है base का कितना पावर करे m आजाए base का कितना पावर किया आपने n पावर किया तो क्या आगया हमारे पास m तो देखिए prove क्या करना है हमने हमें ये prove करना है required to prove logarithm of m in the base 1 by a is minus n तो इसका मतलब क्या है कि 1 by a की minus n पावर करने से m आ जाए अगर हम ये दिखा सकें तो हमारे result प्रूव हो जाएगा तो हमारे target क्या हुआ 1 by a की minus n पावर m आ जाए ये हम prove करेंगे तो देखिए आपको ये चीज़ गिवन है a n is equal to m a n is equal to m यहाँ से क्या result आएगा आप इसको क्या करें reverse कर दे 1 by a n is equal to क्या आ जाएगा 1 by m क्योंकि reverse करेंगे तभी negative आएगा तो this implies 1 by a raised to power n 1 by a raised to power n is equal to 1 by m अब हम दोनों तरफ क्या करेंगे minus 1 पावर introduce कर देंगे 1 by a आपने क्या किया ये n है इधर भी minus 1 पावर increase कर दी और इधर भी minus 1 पावर increase कर दी तो देखिए क्या होगा 1 by a की power minus n ये तो minus n हो जाएगा और इधर देखिए 1 by m को लिख सकते हो आप m inverse inverse ठीक है और देखिए m inverse inverse क्या हो जाएगा m तो देखिए 1 by a का minus n पावर करने से m आ गया तो हम ये कहेंगे logarithm के definition में base का power किया 1 by a का power किया तो base क्या हो गया 1 by a कितना power किया minus n और क्या आया m तो हमने ये ही प्रूव करना तर रिजल्ट और ये रिजल्ट हमारा प्रूव हो गया तो students बड़ा simple है बस आपने basic definition के याद रखनी है कि base का कितना power करे कि वो number आज है that is the basic concept of logarithm तो students next question देखिए logarithm base 0.4 0.0256 ये logarithm हमने compute करना है कि इस logarithm का value क्या होगा तो देखिए कैसे करना है students आपने इसको try आप इसको x मान लीजिए let logarithm of 0.4 0.0256 is x आपने क्या मान लिया कि इस number का 0.4 base में logarithm क्या है x है तो इसका मतलब क्या हुआ 0.4 का x power करने से ये आएगा this implies 0.4 का आपने x power किया और आपके पास क्या आ गया 0.0256 okay students तो देखिए इसको simplify करना है decimal के बाद एक place है तो इसको लिखेंगे 4 by 10 x is equal to इसको देखिए कैसे लिखेंगे 256 decimal के बाद कितने places है 1, 2, 3, 4 तो ये आपके पास 4, 0 आ जाएंगी okay तो students हमने कोशिश ये करनी है कि जो left hand side में base है यहाँ base देखिए किया 4 by 10 है तो right hand side में भी यही base आ जाए ठीक है और देखिए इसको हम 4 by 10 raise to power 4 लिख सकते है because 4 का जो 4 power है वो 256 आएगा और 10 का जो 4 power है वो आपके बास ये आएगा तो इसको हमने लिखा 4 by 10 raise to power 4 बस यही ध्यान लखना आपने जो इधर base है वही इधर base रखना है उससे cancellation आसान लएगा cancel करने में असानी रहेगी तो देखिए base सेम हुआ तो हम लिख सकते है x is equal to 4 तो देखिए क्या answer हुआ हमारे पास 0.4 base में 0.0256 का जो logarithm आएगा वो क्या आएगा 4 आएगा तो next question देखिए students show that 1 by a, b plus 1 by logarithm base b है a, b is equal to 1 यह हमने show करना है तो students इस तरह के जो question को try करेंगे तब हमने क्या करना है जो भी logarithm quantity है उसको कोई नाम देदेंगे अब इसको x माल लेंगे और इसको y माल लेंगे तो माल लेते हैं कि जो यह है इसको हमने x माल लिया और इसी तरह से base b में इसको हमने y माल लिया तो definition क्या कहती है कि a की x पावर करने से a b आएगा और इधर b की y पावर करने से a b आएगा हमने प्रूव क्या करना है देखिए question आपका क्या है इसको अपने one प्रूव करना है और इसको हमने क्या मानना है X और इसको क्या माना है Y तो इसका मतलब हमने ये प्रूव करना है 1 by X plus 1 by Y is equal to 1 ये हमने प्रूव करना है ओके स्टुएंट्स देखिए इसको हमने X माना है इसको Y माना है तो हमने प्रूव क्या करना है 1 by X plus 1 by Y is 1 तो हमारे mind में target fix हो गया कि अब हमें ऐसे लेके आना है 1 by X plus 1 by Y is equal to 1 तो इसका मतलब मुझे X को अलग करना है और Y को X को अलग करें यहां से तो देखिए कैसे होगा इस इंप्लाइज अब मैं क्या करूँगा इस power को इधर shift कर दूँगा तो ये हो जाएगा हमारे पास AB raise to power 1 by X इसी तरह से यहां पर देखिए इसको इधर shift कर दें तो B is equal to AB raise to power 1 by Y अब देखिए मुझे इन दोनों को add करना है क्योंकि मुझे 1 by X plus 1 by Y चाहिए तो मैं इन दोनों को क्या करूँगा multiply करूँगा क्योंकि multiply करने से क्या होगा 1 by X और 1 by Y add हो जाएंगे तो multiply कर दें दोनों को AB left side से multiply करें A into B right side में क्या आएगा AB 1 by X into AB 1 by Y base same है तो power add हो जाएंगी AB raise to power 1 by X plus 1 by Y left hand side में क्या आया AB raise to power 1 तो वही चीज़ बाज़वार आ रही है कि base same रखना है base same होगा तो power को आप compare कर सकते हैं तो this implies 1 by X plus 1 by Y is equal to 1 अब value रख दें X की 1 by X क्या है हमारे पास logarithm A AB और Y क्या है logarithm B AB is equal to 1 तो यह हमने prove किया तो students next question देखिए we have to find the logarithm of 243 in base 81 base 81 है और 243 का logarithm find out करना है तो हमने मान लिया कि यह क्या है? X है तो let logarithm of 243 in base 81 is X तो इसका meaning क्या हुआ? कि 81 की X पावर करने से क्या आएगा? 243 आएगा ओके तो अब हापने क्या करना है? इसको same base में convert करना है तो देखिए 81 और 243 दोनों ही 3 के टेवल में आती है तो हम इसको लिखेंगे 3 raise to power 4 81 क्या होगा? आपका 3 raise to power 4 is equal sorry 3 raise to power 4 X is equal to और यह देखिए 243 के टेवल में कैसे आएगा? 3 raise to power 5 ओके तो 3 की 5 पावर करने से 243 आएगा तो अब base same होगा देखिए कैसे? 3 raise to power 4 X is equal to 3 raise to power 5 base same हुआ तो हम लिख सकते हैं 4 X is equal to 5 and this implies X is equal to 5 by 4 यही हमने find out करना था कि जो X है X का value क्या होगा? 5 by 4 यानि हमने क्या किया? 243 का base 81 में logarithm निकाला वो क्या है हमारे पास? 5 by 4 next question देखिए logarithm of 3 logarithm of 2 512 यह हमने find out करना है कि इसकी value क्या होगी? ओके तो देखिए कैसे find out करेंगी? पहले जो bracket के अंदर है उसको solve करते हैं हम आ लेते हैं logarithm of 512 2 is Y ओके तो इसका meaning क्या हुआ? 2 का Y पावर करें तो हमारे पास क्या आना चाहिए? 512 ठीक है? तो अब आपने क्या करना है? 512 को 2 की पावर में express करना है ठीक है? तो मैं इसको लिख देता हूँ यह आपके पास आएगा 2 raised to power 9 ठीक है? आपको 2 की 9 पावर करेंगे तो 512 आएगा आप इसको check कर सकते हैं तो देखिए base same हुआ तो y हमारे पास क्या आगया? 9 y क्या आया? 9 तो इसको हमने y कहा था तो यहाँ put कर दें तो logarithm of 3 logarithm of 2 512 is equal to logarithm base 3 इसका value क्या आया? 9 तो मुझे क्या करना है? 9 का logarithm निकालना है base 3 में यानि 3 की कितनी पावर करें कि 9 आजाए तो आप बड़े इसली कहा सकते हो 3 का 2 पावर करने से 9 आयेगा तो answer हमारे पास क्या आगया? 2 तो students next question देखिए 324 का logarithm find out करना है और base क्या है? 3 root 2 ओके तो इसको हम माल लेते है यह logarithm x आया let logarithm of 324 in base 3 root 2 is x अपने इसको x माल लिया तो इसका मतलब क्या हुआ? कि 3 root 2 का x पावर करने से क्या आना चाहिए? 324 आना चाहिए अब मुझे 324 को इसी base में लिखना है क्योंकि मैं बार-बार वही बात repeat कर रहा हूँ कि आपको base same रखना है दोनों तरव इधर जो base है वो इधर होना चाहिए तभी आप compare कर पाएंगे तो देखिए कैसे break करेंगे 324 को factor कर ले 324 को 3 चाहिए न आपको तो 3 से factor करें 108 फिर 3 से divide करें 36 फिर 3 से divide करें 12 फिर 3 से 4 और फिर 2 तो देखिए क्या लिखा आपने इसको 1, 2, 3, 4 3 raise to power 4 and 2 raise to power 2 तो 3 तो आपका आगया बट आपको root 2 चाहिए तो देखिए कैसे लिखेंगे 3, 4 2 को लिख सकते हैं आप root 2 का square root 2 का square और फिर ये square देखिए 2 को क्या लिखा हमने root 2 का square तो ये मेरे पास हो गया 3 raise to power 4 into root 2 का 4 power ओके तो इसको लिख सकते हैं 3 root 2 का 4 power और left hand side में देखिए क्या है 3 root 2 का x power तो इसका मतलब क्या हुआ x is equal to 4 तो ये हमारा answer हो गया तो ये जो value हो गई ये आपका 4 हो गया तो यानि logarithm of 324 in base 3 root 2 is 4 तो एक question और देखिए question को समझिए क्या है कि आप इस number का logarithm calculate करना चाहते हो और आपने logarithm calculate किया 3 आपको पता करना है कि किस base में base क्या होगा कि इस number का logarithm 3 आजाए तो यहाँ पर हमने base find out करना है तो definition वही रहेगी x का 3 power करने से क्या आना चाहिए 0.008 ठीक है तो x का 3 power करने से क्या आएगा आपके बाद 0.008 ओके simplify करने इसको x3 is equal to इसको लिखेंगे 8 by 1000 तो यह आपका x का power 3 है तो मुझे भी इसको अब यहाँ पर same power करेंगे क्योंकि base की value निकाल नहीं है जो पीछे हमने question किये थे वहाँ पर आपको base same रखना तक power evaluate करनी थी अब यहाँ पर power given है हमें base evaluate करना है तो हम यहाँ पर क्या करेंगे power को same करने की कोशिश करेंगे तो इसको 8 कैसे आएगा 2 की power 3 और 1000 कैसे आएगा 10 का power 3 तो यह आपके पास हो गया 2 by 10 का power 3 तो power same हुई तो base लिख सकते हो आप x is equal to 2 by 10 is equal to 0.2 तो यह हमारा answer हो गया इसका next question देखिए logarithm of 16 किसी number का x का logarithm base 16 में 5 by 4 है हमने number find out करना है क्या करना है number find out करना है definition वही रहेगी base का 5 by 4 power करने से x आएगा base 16 है 16 की 5 by 4 power करने से क्या आएगा x आएगा तो देखिए इसको कैसे लिखेंग just आपने क्या करना है इस expression को simplify करना है 16 5 by 4 16 को लिख सकते हो आप 2 raise to power 4 and 5 by 4 तो यह 4 से 4 cancel हो जाएगा this is 2 raise to power 5 is 32 तो देखिए यह बड़े simple question है logarithm के बारे में just आपने basic definition यहाद रखनी है तो hope students आपको lecture पसंद आया होगा अगर आपको lecture पसंद आया है तो बने रहे हमारे channel को और subscribe कीजिए और देखिए अगर आपको लगता है कि किसी topic become के students को किसी topic में दिक्कत आ रही है कोई problem आ रही है तो आप हमें comment box में लिख सकते हैं या हमारे channel की email ID पर लिख सकते हैं आपके लिए उस problem का solution लेकर आएंगे Thank you लिए रही है